नमस्कार, दस बजे की बड़ी बहस में आपके साथ मैं अदिति त्यागी हूं। तो नागरिकता कानून पर मोदी सरकार को घेरने के लिए Congress ने विपक्षी दलों को एकजुट करने की रणनीति बनाई थी, स्ट्रैटेजी बनाई थी, लेकिन Congress की ये रणनीति फ्लॉप हो गई क्योंकि इस बैठक में आपको बता दें ना Mayawati गई, ना Mamata Banerjee, ना अरविंद केजरीवाल, यहां तक कि अखिलेश यादव तक ने इस बैठक से दूरी बना ली। Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी की बुलाई बैठक में विपक्ष के दलों ने यह प्रस्ताव पास किया कि CAA को वापस लिया जाए, एन आर सी और एन पी आर पर फौरन रोक रोक की मांग भी इस प्रस्ताव में है। लेकिन विपक्ष की इस बैठक के बाद केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद की तरफ से कहा गया कि विपक्ष ने जो प्रस्ताव दिया है ना तो उसमें राष्ट्रीय हित है और ना ही पड़ोसी देशों या फिर ये कहें पीड़ित अल्पसंख्यकों के हित की बात है। रविशंकर प्रसाद ने यह भी कहा कि बैठक में जिस तरह का प्रस्ताव पास किया गया उससे पाकिस्तान को जरूर खुशी मिली होगी। इसीलिए बड़ी बहस दस बजे की इस सवाल के साथ, क्या नागरिकता पर विपक्ष का भ्रमजाल टूट गया है? नागरिकता पर क्या विपक्ष में फूट पड़ गई है और विपक्ष का झूठ पकड़ा गया है? नागरिकता पर बंटवारे वाली साजिश का बंटाधार हो गया है क्या? मोदी के खिलाफ महागठबंधन क्या सिर्फ एक भ्रम मात्र है? और नागरिकता पर अपनी डफली अपना राग वाली सियासत हमें क्यों देखने को मिल रही है? कई खास मेहमान हमारे साथ हैं। एम एच खान पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, BJP का पक्ष रखने के लिए सुदेश वर्मा है पॉलिटिकल एनालिस्ट और Congress की आइडियोलॉजी से इत्तेफाक रखने वाले प्रेम कुमार हमारे साथ, देश रतन निगम जी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, आर एस एस की आइडियोलॉजी से इत्तेफाक रखते हैं। लेफ्ट की तरफ से विवेक श्रीवास्तव हमारे साथ, पॉलिटिकल एनालिस्ट सौरभ प्रियदर्शी और साथ ही दिव्या राजदान पॉलिटिकल एनालिस्ट सभी हमारे साथ है। बिना वक्त गवाए मेरा पहला सवाल सीधा सा प्रेम कुमार जी आप इससे है सर, ये विपक्ष नागरिकता कानून के खिलाफ एक साथ हाथ में हाथ थामे खड़ा है, सर ये भ्रम तो टूट गया, ना माया ना ममता ना अखिलेश।
देखिए, आप आपने आपने बड़ा अच्छा आपने बड़ा अच्छा नाम दिया है प्रोग्राम का, नागरिकता पर विपक्ष का भ्रमजाल टूट गया। मैं इसमें यह कहना चाहता हूं कि भ्रमजाल तो टूट गया, लेकिन सिर्फ विपक्ष की बात आप कर रहे हैं। अरे भ्रमजाल जिसने बनाया, देखिए जिस इन लोगों ने सदन में वोट किए सरकार के लिए, जे डी यू, अकाली दल, असम गण परिषद, सारे लोग अब विरोध में बोल रहे हैं। भ्रमजाल तो सरकार ने जो नागरिकता पर पैदा की वो टूट रहा है। विपक्ष की जहां तक बात है, निश्चित रूप से विपक्ष ने एक इनिशिएट किया कि वो सारे लोग जो नागरिकता कानून का विरोध कर रहे हैं उनको एक मंच पर लाया जाए, लेकिन सारे लोग जो जिन लोगों की बात आपने की कि वो लोग बैठक में नहीं आए, निश्चित रूप से फिर भी वो CAA पर या एन आर सी पर उनका रुख आज भी विरोध का है। इसलिए विपक्ष तो विरोध विरोध के तरीके में एकजुटता पर आप सवाल उठा सकते हैं कि वो एकजुट विरोध नहीं कर रहा है, लेकिन विरोध कर रहा है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता।
आए क्यों नहीं मीटिंग में? नहीं नहीं मीटिंग में क्यों नहीं आए सर? सर मीटिंग में क्यों नहीं आए सर?
जी।
मीटिंग में क्यों नहीं आए सर?
हम उसके बहुत सारे कारण होते हैं। मीटिंग तो पहले भी, हम तो कह रहे हैं जो जो एन डी ए का पार्ट है वो सदन में जिसने वोट किया है वो विरोध क्यों कर रहा है? वो क्यों कह रहा है कि हम बिहार में एन आर सी लागू नहीं होने देंगे? वो क्यों कह रहा है कि हम CAA तो पर भी मुझे आपत्ति है? अकाली दल क्यों कह रहा है कि उसमें मुसलमानों को इंक्लूड करो? असम गण परिषद क्यों कह रहा है कि हम विरोध में हैं?
ठीक है, सुदेश वर्मा, सुदेश वर्मा, ठीक ठीक सर, ठीक ठीक ठीक।
यहां तक कि असम की BJP इकाई भी क्यों विरोध कर रही है कि वहां की एन आर सी को हम नहीं मानेंगे?
सुदेश वर्मा दीजिए जवाब।
जितने तेजी से डेवलपमेंट हो रहा है उसमें प्राइमर बदलता जा रहा है, इसलिए आपको अपने नॉलेज को थोड़ा सा बढ़ोतरी करना पड़ेगा ऑलमोस्ट डेली बेसिस पर।
कर दीजिए प्लीज, आप ही से सीख लेते हैं जी।
आसा सुन तो लीजिए, सीख लीजिए, मुझसे सीख लीजिए, सीखने में दिक्कत नहीं है, कोई उम्र नहीं होती।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे असम में हुआ, असम में जो एजिटेशन हुआ था वो एक कंफ्यूजन के कारण हुआ था और किसी ने हमारे अमेंडमेंट में जो क्लॉज फोर है नहीं देखा था, इसमें लिखा हुआ था ये CAA असम में अप्लाई नहीं करता है क्योंकि असम में ऑलरेडी एक एन आर सी का प्रोसेस शुरू हो चुका है और उसके बाद वहां एजिटेशन शांत हो गया आपके लाख प्रयास करने के बाद भी।
तो CAA और एन आर सी में संबंध आप बता रहे हैं कि CAA लागू नहीं होता है वहां पे।
सुनिए ना सर, अरे ऐसे कैसे ऐसे कैसे समझिएगा, समझने के लिए थोड़ा शांति से आपको सुनना
एक सेकेंड एक सेकेंड सर।
अब प्रश्न भी शांति सही है,
पड़ेगा ना। आप पॉइंट को नोट करिए, पेन और कलम ले लीजिए, कलम और कागज, और नोट करिए पॉइंट को, ठीक है। एन आर सी नाम की चिड़िया जिसका आपने सगुफा उड़ाया है वो तो है ही नहीं, हम तो CAA की बात कर रहे हैं।
या तो अमित शाह बेवजह बोल रहे हैं फिर तो।
अरे ऐसे ऐसे पूछिएगा तो कैसे होगा? आप अदिति जी को लगता है बेरोजगार कर दीजिएगा। सुन लीजिए ना, अदिति जी को पूछने दीजिए ये चीज।
सर मुझे पता है जितने भी गेस्ट आते हैं, पैनलिस्ट आते हैं, मेरी ही कुर्सी पर बैठना चाहते हैं सर, सबको मेरी ही कुर्सी अच्छी लगती है जी।
<laughs> देखिए ना,
प्रश्न लेते रहिए, आप तो
बड़ी मुश्किल है अदिति जी।
नहीं नहीं सर, लेकिन ठीक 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 सर, वैसे
अच्छा जवाब दे रहे हैं बिल्कुल जी
सुनिए ना, सुनिए
वाद विवाद है, एक सेकंड, ठीक, एक सेकंड, बात
जी जी
सुनिए
पूरी कीजिए सुदेश वर्मा जी।
चलिए।
मेरे पास बहुत गेस्ट है, मैं सबको बराबर टाइम देना चाहती हूँ सर, लेकिन लेकिन जो उन्होंने सवाल उठाया, कुल मिलाकर सवाल उन्होंने कहा आप ही के कुनबे में से आवाज उठी है इसके खिलाफ, और नीतीश कुमार का बयान तो कल का है सर।
सुनिए ना, नीतीश जी का कहीं प्रॉब्लम नहीं है, CAA पर नीतीश जी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, एन पी आर पर नीतीश जी ने बिल्कुल साफ कर दिया है कोई इशू नहीं है, एन आर सी है ही नहीं, तो एन आर सी की चर्चा ही नहीं, नीतीश जी ने क्लैरिफाई कर दिया। आप अपना सगुफा तोड़ने का उन पर कोशिश करेंगे जरूर, आप चिंता मत करें। आपके जितने लोग जो समझ गए हैं वो आपके साथ नहीं है, क्योंकि CAA जो है ये नागरिकता प्रदान करता है, लेता नहीं है। और एन आर सी नाम की चिड़िया जो है वो तो अभी आई नहीं है, जब आएगी तब इस पर चर्चा होगी। आप तो इमेजिन करें, एक डर को आपने इमेजिनेशन में अपने बना लिया डर, और उस इमेजिनेशन के बाद आप उसी के खिलाफ लड़ रहे हैं। एक एक फ्रैंकेनस्टाइन मॉन्स्टर क्रिएट करके उसके खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। तो ये तो आपका हक है, डेमोक्रेसी आपको अधिकार देता है, आप लड़िए। हम लोग लोगों को समझा रहे हैं, लोग समझ रहे हैं चीजों को।
ठीक है, लेकिन सुदेश वर्मा जी आप इस बात से भी इनकार नहीं कर पाएंगे कि जो मॉन्स्टर जिसकी आप बात कर रहे हैं सर, उ, उ, उसको क्रिएट कहीं ना कहीं आपकी पार्टी की तरफ से जो बयानबाजी हुई उसने भी किया है। बहरहाल विवेक श्रीवास्तव, विपक्ष तो खड़ा नहीं हो पाया एक साथ सर।
जी जी नहीं नहीं, देखिए, मीटिंग में ना आने का मतलब यह नहीं है कि सबने सहमति दे दी है CAA को, एनआरसी को। सब खिलाफ हैं इसके, सारे दल खिलाफ हैं। और सिर्फ एक मीटिंग में ना आने से यह नहीं निश्चित हो जाता कि Opposition की यूनिटी इस इशू पर टूट गई है। दूसरी बात, अमित शाह जी ने खुद इस मॉन्स्टर को क्रिएट किया। अमित शाह जी ने खुद बोला पार्लियामेंट में कि एनआरसी आके रहेगा। जब प्रोटेस्ट हुए, बाईस यूनिवर्सिटियों में स्टूडेंट्स खड़े हुए, टीचर खड़े हुए, डॉक्टर इंजीनियर खड़े हुए, तब ये बैकफुट पे आए हैं। ये सच्चाई है। और CAA को ये एनआरसी के साथ मिलाकर लागू करना चाहते थे। तो विपक्ष एक साथ इस इशू पे है, मीटिंग में आए या ना आए, CAA एनआरसी सबके हम खिलाफ हैं। यह कानूनी एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, काला कानून है, anti minority, anti Muslim, constitution की
Sir जाइए कोर्ट, जाइए
Court court नहीं जाएंगे,
भावना के खिलाफ है।
कोर्ट,
आप
कोर्ट नहीं
कोर्ट
आप आप
जाएंगे,
कोर्ट।
मुसलमानों को भी सम्मिलित करते हैं, हम मानते
भाई इस देश में न्यायपालिका है, Independent है सबसे।
court. जस्टिस विवेक श्रीवास्तव, जस्टिस विवेक श्रीवास्तव, आप तो उस बेंच का हिस्सा नहीं है ना।
जाइए आप कोर्ट जाइए।
जी।
सुप्रीम कोर्ट में जो कॉन्स्टिट्यूट हुई है उस बेंच का हिस्सा तो नहीं है आप। आपने यहां बैठ के उसे अनसंवैधानिक घोषित कर दिया।
जी नहीं तो आप देश को सुप्रीम कोर्ट चलाएगा पार्लियामेंट, देश को सुप्रीम कोर्ट चलाएगा पार्लियामेंट, फिर पार्लियामेंट होना ही नहीं चाहिए।
सुप्रीम, अरे भाई पार्लियामेंट ने तो कानून बना दिया, कानून तो पार्लियामेंट ने बना दिया ना, जनता के चुने हुए नुमाइंदों ने बना दिया कानून, उसके बाद आप कहां जाएंगे?
हर इशू को सुप्रीम कोर्ट ले जाओ और सुप्रीम कोर्ट फिर बताएगा क्या करना है। आपको पार्लियामेंट चलाना आता नहीं है।
कानूनी प्रक्रिया उसके बाद सुप्रीम कोर्ट, और आप ही की आप ही के पार्टी वगैरह सारे गए हुए हैं।
नहीं नहीं नहीं, आपको पार्लियामेंट चलाना नहीं आता है भैया। आप सुनिए निगम साहब, पैंतीस परसेंट से चालीस परसेंट वोट है आपके पास देश का।
आपका लगता है अपनी पार्टी से अलग स्टैंड है। कम्युनिस्ट पार्टी और ये सारे के सारे गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट।
आपके पास देश का पैंतीस से चालीस परसेंट वोट है।
उनसठ पिटीशंस हैं, उनसठ
आप सुनिए पहले,
निश्चित रूप से
पिटीशंस हैं भाई,
आप सुनिए पहले भैया,
रतन जी,
तो वो क्यों गए वहां, क्यों गए सुप्रीम कोर्ट?
पैंतीस परसेंट से चालीस परसेंट वोट है सिर्फ आपके पास।
अगर सुप्रीम कोर्ट ने में आपको विश्वास नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट क्यों गए?
साठ परसेंट लोग आपके आज भी देश में खिलाफ हैं।
और ये दिल्ली के इलेक्शन को लेके जो ये जो नौटंकी चल रही है, ये सबको, ये सारा का सारा दिल्ली के चुनाव से संबंधित है, ये भी आप जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से।
हम सुप्रीम कोर्ट पे विश्वास टोटली करते हैं, लेकिन देश पार्लियामेंट चलाता है। पार्लियामेंट को कंडक्ट करना सीखिए,
ठीक है, इस वक्त ओवैसी
और दूसरा दूसरी
पार्लियामेंट को कंडक्ट करना सीखिए, संविधान की भावना को समझना सीखिए, अंबेडकर को समझिए आप जो नहीं समझते हैं।
सुनिए विवेक श्रीवास्तव जी सर प्लीज एक एक करके। हाँ सर, आप लोग में से कोई कौन समझ पा रहा है, मुझे ये समझ नहीं आ रहा है सर कि अंबेडकर को आप में से कौन समझ रहा है।
देखिए
ठीक है सर, अभी एक स्टेटमेंट है असदुद्दीन ओवैसी का आपके स्क्रीन पर, please.
अदिति, सिर्फ मैं पांच सेकंड लूंगा। Aditi, I want to take five seconds.
हाँ हाँ सर प्लीज रुक जाइए। असदुद्दीन ओवैसी का बयान क्या है, Congress पर बड़ा हमला। ये BJP, Congress के दिल में BJP, Congress का दिल BJP में, दिमाग आरएसएस में और जुबान पर सेक्युलरिज्म है। कंप्लीटली कंफ्यूज्ड ओवैसी कह रहे Congress पार्टी है। सुनिए क्या कह रहे हैं, पहले सुन लेते हैं।
मुझे किसी एक Congress के लीडर ने बोला कि ओवैसी तेरे पास क्या है जो हमारे पास नहीं है। बोला ये। बोले और क्या है? बोला ये। बोला अब मैं और बोलो, नहीं नहीं अब नक्को बोलो, तीसरी बात तुम बोलेंगे। मेरा ये जरूरी है, दिमाग, जबान, दिल, और जब तक ये तीनों चीजों एक जगह नहीं रहती आप कुछ नहीं बोल सकते। इनका मामला क्या है Congress पार्टी का? दिमाग BJP में, दिल आर एस एस में। अब जबान से खाली सेकुलरिज्म बोलते, क्या निकलता जुमला।
ओवैसी साहब बोल रहे हैं, प्रेम कुमार नक्को बोलो जी।
देखिए ओवैसी साहब बोल रहे हैं तो खुशी की नहीं मिल, मिल रही है। देखिए देश रतन जी को हंसी आ रही है, खुशी हो रहे हैं। ओवैसी साहब जब बोलते हैं तब BJP के लोग खुश होते हैं। शुरू से वो BJP की टीम रहे हैं, वो उनको खड़ा ही इसलिए किया गया है कि उससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो। हर चुनाव के मौके पर जाकर के वो BJP को फायदा पहुंचाने का काम करते हैं।
अच्छा, तो सच नहीं बोलते हैं, हैं?
देखिए मुस्कुराए उनके अंदाज पे, ठीक है,
सच नहीं बोलते ओवैसी,
नहीं, स, सच
अंदाज पे,
या जब बस
इस बात को
कंटेंट
BJP में बोलते हैं तभी सच बोलते हैं?
कौन वेरीफाई करेगा?
कंटेंट
सारे BJP वेरीफाई करेगी कि हाँ ओवैसी जी सच बोलते हैं। उनको Congress पर हमला करना है, ओवैसी जी को एक, एक मिल गए उनके लिए, वो ओवैसी जी को, को आगे करके Congress पर हमला करा रही है।
अच्छा, ये BJP पर हमला करते तो बिल्कुल सच बोल रहे होते हैं।
ये BJP की हमेशा से बी टीम के तौर पर
देखिए, बड़ा मैं साफ बता दूं, उन्होंने ओवैसी
अच्छा ठीक है
ओवैसी जी काम करते
ओवैसी
ठीक है ठीक है।
रहे
एम एच
जी ने।
हैं।
खान, एम एच खान, विपक्ष की एकजुटता की तो पहली टेस्ट में पोल खुल गई।
जी नहीं, विपक्ष की आदित्य जी देखिए, विपक्ष की एकता और नेतृत्व।
बहन जी, दीदी,
आदित्य जी देखिए, विपक्ष की एकता की अगुवाई कौन कर रहा था? विपक्ष की एकता की अगुवाई Congress कर रही थी। उसका चाल, चरित्र और चेहरा अभी कुछ दिनों में सबके सामने आ गया है। देखिए, आपको एग्जाम्पल देता हूं, राजस्थान में बिना बीएसपी जी नहीं, मैं
नहीं ओवैसी साहब सही बोल रहे हैं, सुनिए सुनिए, ओवैसी साहब सही बोल रहे हैं, ओवैसी साहब सही बोल रहे हैं।
ओवैसी साहब की बात से मैं मैं, मैं समर्थक नहीं हूं ना, ना उनकी बात का समर्थन करता हूं, मैं अपनी बात कहता हूं।
सर आप भी तो कह रहे हैं चाल चरित्र और चेहरा Congress का।
बोला तो नहीं कहा चाल चरित्र चेहरा। अब आप बात सुनिए पूरी ना, बात बात सुनिए पहले। देखिए, चाल चरित्र चेहरा ऐसे मैं कह रहा हूं कि राजस्थान का चुनाव जब हुआ तो बीएसपी BJP के साथ जा सकती थी, लेकिन बीएसपी BJP के साथ ना जाकर Congress के साथ जाकर समर्थन किया और उनकी सरकार बन गई। और जब सरकार बन गई तो बीएसपी के सारे एम एल ए को तोड़ लिया। उसके बाद कर्नाटक में उन्होंने ऐसा किया। फिर उसके बाद जो महाराष्ट्र में हुआ, जो जनता ने वोट दिया था आपको सेकुलरिज्म के नाम पे, तो आपने वहां पर शिवसेना से हाथ मिला लिया। तो आपका चाल चरित्र चेहरा सब उजागर हो गया। आप न हिंदू के हैं, न मुसलमान के हैं, न क्रिश्चियन के हैं, आप तो बीच में फंसे हुए, तो आपका नेतृत्व कौन स्वीकार करेगा? आप आप ना किसी का भला कर सकते हैं, तो आपके नेतृत्व को कोई स्वीकार करने को तैयार नहीं है।
विशेष का थोड़ी ना होना पड़ेगा।
ये क्या बोल रहे हैं विवेक श्रीवास्तव, सुनिए जरा, क्या बोल
धर्म विशेष की थोड़ी ना पार्टियां हैं, सेकुलर पार्टियां,
ये ये जो
रहे हैं ये,
सेकुलर पार्टियां सबकी हैं।
क्या बोल रहे हैं सर? ओवैसी भी तो यही बोल रहे थे,
सेकुलर पार्टियां
काहे
दिल दिमाग
तो भैया सारे कोई
की पार्टी,
जुबान,
धर्म विशेष की थोड़ी ना
काहे की सेकुलर
फिर चाल चरित्र
होती है।
पार्टी, काहे के सेकुलर पार्टी
चेहरा, अटैक Congress पर।
ये हिंदू की पार्टी है, मुसलमान की पार्टी है, इसका क्या मतलब है?
प्रियंका गांधी वाड्रा बनने को चक्कर में है।
कहा है कि सेकुलर पार्टी भाई? राहुल गांधी जनेऊ दिखाते फिर रहे हैं, राहुल गांधी जनेऊ दिखाते फिर रहे हैं।
अभी भी सेक्युलरिज्म पकड़े हुए है क्या?
प्रियंका गांधी अपने को वाड्रा बनाने में पड़ी हुई है कि हम वाड्रा हैं, वाड्रा परिवार की बहू हैं हम, हमको अब, अब, अब गांधी परिवार का ना समझा जाए, हमको अब प्रियंका गांधी हमें नहीं है, अब हम प्रियंका गांधी वाड्रा हैं, अब
अरे भैया आपका सर्टिफिकेट नहीं चाहिए किसी को।
ओवैसी की कौन सी पार्टी सेकुलर है?
वाड्रा बनाने में तुली हुई है। राहुल गांधी जनेऊ दिखा रहे हैं कि हम ब्राह्मण हैं।
अरे एम एच खान जी, ये BJP की बैटिंग बंद करिए, ये BJP की बैटिंग बंद करिए खान साहब, BJP की बैटिंग बंद करिए जरा।
ये ये क्या चरित्र है Congress का? अरे क्या चरित्र है?
आपकी बैटिंग करें क्या?
अरे बैटिंग नहीं, हकीकत हकीकत सुन लीजिए,
हाँ, चाल
आपकी बैटिंग करें,
हकीकत सुन लीजिए,
चरित्र, अगर
आप खुश हो
हकीकत
कोई कम्युनल
जाएंगे।
क्षमा होनी चाहिए और हकीकत सुनने
पार्टी है तो भारतीय जनता पार्टी है,
अरे आपकी बैटिंग करें
की जरूरत,
अगर कोई कम्युनल
क्या?
हकीकत जानने की कोशिश करिए।
पार्टी है तो BJP है।
अरे देखिए, जो इतने लोग
BJP की नहीं है, आपकी
हाँ, बैटिंग
नहीं पहुंचे हैं, बड़ा
हकीकत खुल रही है,
बंद करो है
साफ है कि
आपकी
BJP की।
पाकिस्तान से
अरे
हकीकत खुल रही है,
बांग्लादेश से आने वाले
एम एच खान जाके आर एस एस ज्वाइन
आपकी हकीकत खुल
ज्यादातर दलित हैं और
कर लो,
रही है।
कमजोर लोग हैं।
एम एच खान जाके
Congress वालों,
तो इनको अब ये पता लग
आर एस एस ज्वाइन कर लो
Congress के साथ में
रहा है कि दलित
तुम,
लड़ने वालों सबको लेके डूबेंगे,
वोट बैंक हाथ से निकल जाएगा, तो
ये एम एच खान को आर एस एस ज्वाइन करा लो।
सबको लेके डूबेंगे।
लोगों के समझ में आने लगा।
यही Congress है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के खिलाफ चुनाव
देखिए, दलित ज्यादातर पाकिस्तान से आने वाले
अरे एम एच खान
लड़ाई थी।
लोग दलित हैं
आर एस एस ज्वाइन करो
ये वही
या
तुम जाके।
Congress है जिसने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के खिलाफ चुनाव लड़ाकर भगाने का काम किया था।
कमजोर वर्ग के लोग हैं। तो इन पार्टियों को अब समझ में आ रहा है, जो Congress बेवकूफ बना रही है, दलित के नाम पे वोट लेती है, तो अब उनका चेहरा, असली चेहरा सबके सामने आ गया है।
ये बताइए ना, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को चुनाव लड़के Congress ने भगाने का काम किया था, बाबा साहब को नीचा
अरे कोई किसी को बेवकूफ नहीं पढ़ा रहा है, सेकुलरिज्म की
अरे भाई, ये
दिखाने का काम किया
लड़ाई
पार्टियां इसलिए नहीं,
था।
है, सब मिलके
Mayawati अखिलेश
आप बताइए,
लड़ेंगे और देश सेकुलर
इसलिए नहीं आए, उनको मालूम है कि
बताइए Congress ने
रहेगा,
ये जो Congress का स्टैंड है वो दलित विरोधी है,
ये काम किया नहीं किया? बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को
देश सेकुलर रहेगा।
वो कमजोर वर्ग के, के
हराने का काम किया,
और आपका कम्युनल
खिलाफ है,
यही वो
एजेंडा चाहे
इसलिए वो पीछे हट रहे हैं।
Congress है,
अब
ओवैसी को मिला लो,
यही
चलिए ठीक है, सौरभ
चाहे
Congress है।
प्रियदर्शी,
एम एच खान को मिला लो, ये
सच्चर कमेटी आ गई,
सौरभ
सक्सेसफुल नहीं
एक फंड
प्रियदर्शी इस
होने वाला।
काम नहीं किया मुसलमानों के लिए।
डिबेट में इस डिबेट में मैं तो किसी मीटिंग में भी नहीं जा रही, पॉलिटिकल मीटिंग में ही नहीं जा रही, मैं तो इस डिबेट में देख रही हूं कि विपक्ष कितना एकजुट है, किस तरीके से एक दूसरे पर ही फिक्सिंग का आरोप लगा रहा है।
अरे खान को जाकर के
देखिए, हाँ, बहुत देर तक मैंने आप, आप लोगों का डिबेट सुन रहा हूं, तो मेरा पहले जो कहना है, मेरे बंगाल के तरफ से और Mamata Banerjee की तरफ से, पूरा बंगाल जो कह रहा है, बंगाल का जो पब्लिक एक कविता बोल रहा है कि दूध मांगोगे तो खीर देंगे, दूध मांगोगे तो खीर देंगे, बंगाल में CAA एनआरसी करने के लिए आओगे तो चीर देंगे। तो मैं एक बात ही बोल रहा हूं कि
पूरा बंगाल तो नहीं बोल रहा है, मैं परसों नरसों बंगाल में था।
एक सेकंड प्लीज प्लीज, एक सेकंड एक सेकंड।
अभी जो हिंदू जब प्रॉब्लम में पड़ता है तब वो भगवान को पुकारता है, मुस्लिम जब प्रॉब्लम में पड़ता है तो अल्लाह को बुलाता है।
सौरभ प्रियदर्शी, सौरभ प्रियदर्शी, मैं आपको अनइंटरप्टेड वन मिनट दूंगी, सुनिए मेरी बात, मैं आपको वन मिनट अनइंटरप्टेड दूंगी सर, लेकिन ये चीर देंगे वाली भाषा मैं अलाउ नहीं करती हूँ अपनी डिबेट में।
हाँ बोलिए।
ये चीर देंगे का क्या मतलब है? ये चीर देंगे का क्या मतलब है?
नहीं नहीं नहीं, मैं तो बोला ये कविता है, मैं ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये
ये कविता नहीं
नहीं
कविता
है,
नहीं, लेकिन कविता में एक भाव है, ये
है।
ये
चीर
नहीं नहीं नहीं, ये
कविता नहीं है।
देंगे जैसा लफ्ज क्या मतलब है इसका?
कविता है, आप तो सुना नहीं कभी। ये दूध ना ना भारत
अरे सर, चीर देंगे मतलब क्या है?
जाति संहार करेंगे, जाति
बोलता था, सुनिए सुनिए सुनिए
चीर देंगे मतलब
संहार
सुनिए,
क्या होता है दिव्या राजदान?
करेंगे, लोगों को मारेंगे, लोगों को
चीर देंगे क्या होता है?
अरे अब मैं मैं
मारेंगे,
हाँ, बम
आपको क्या बोल रहा हूं, सुनिए सुनिए।
आप लोगों को
एक
गोली
मारेंगे।
समय ये आवाज उठा था,
से बाहर निकलिए आप लोग,
सड़कों पे जो
सुनिए, एक समय आवाज
बम
समर्थन के लिए
उठा था,
और गोली से बाहर
निकलेंगे उन्हें आप
दूध मांगोगे तो खीर
निकलिए आप लोग।
कत्लेआम करेंगे, उनका कत्ल करेंगे, चीर देंगे, उन्हें मार देंगे,
देंगे, पाकिस्तान कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे।
देखिए,
जाति संहार करेंगे जो CAA
ये ये ये
आपका
का
आवाज उठा था,
चेहरा आज
सपोर्ट करेगा।
ये आवाज उठा था,
पर्दाफाश हो गया। जो हिंसा वही करते हैं, वही हिंसा की बात आप आज टीवी पे बैठ के कर रहे हैं।
ठीक है। अब अभी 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 सुनिए, अभी अभी सुनिए, अभी सुनिए, इतना सुनिए, आप लोगों का बात करने के टाइम में मैं कोई बात नहीं किया, सब मैंने सुना।
एक सेकेंड एक सेकेंड सौरभ प्रियदर्शी, सौरभ प्रियदर्शी एक बात को लेकर क्लैरिटी दे दूं, एक बात के लिए क्लैरिटी ले लीजिए सर मेरे से। ये देसी बम, ये कट्टे, सुन लीजिए, देसी बम कट्टे ये सबसे बाहर निकलिए, अब बाहर निकलिए, विकास की पॉलिटिक्स पे आइए।
हाँ, अब मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, नहीं,
ये कट मनी जो है ना, इससे भी आगे निकलिए।
हाँ अभी अब है ना, नहीं, अब हमको बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, आप तो सबको बोलने दिया ना।
हाँ बोलिए तो सही बात बोलिए सर, ये चीर देंगे मत बोलिए इस प्लेटफॉर्म पे बैठ।
मेरा मेरा बात है ये CAA एनआरसी के, हाँ मैं आपको आदित्य जी, मैं आपको एक बात बोल रहा हूं कि ये भारत भारत में जो CAA और एनआरसी का विरोध करेगा, जो भी विरोध करेगा, आज रघुराम राजन विरोध कर रहा है, अमर्त्य सेन विरोध कर रहा है, दीपिका पादुकोण विरोध कर रहा है, सुनील शेट्टी विरोध कर रहा है, अभिजीत विनायक बनर्जी विरोध कर रहा है, साहब आज देशद्रोही हो गया, साहब आज देशद्रोही हो गया।
आप एक लॉजिक तो बता दीजिए कि क्यों विरोध कर रहे हैं। आप ये तो बताइए विरोध क्यों कर रहे हैं, यही नहीं समझ आ रहा, पूरे पूरे देश को ये समझ नहीं आ रहा कि लॉजिक क्या है आपके विरोध के पीछे। एक लॉजिक बता दीजिए।
अरे आदित्य त्यागी जी बात तो करने दीजिए ना,
आप काटने मारने पीटने की बात कर
सर मैं नहीं बोल रही हूँ, एक
आप तो बात
रहे हैं, मैं आपसे
सेकंड दिव्या राजदान,
करने दीजिए ना।
एक लॉजिक पूछ रही हूँ।
दिव्या राजदान एक सेकंड एक सेकंड रुक जाइए, आप बात पूरी कीजिए थर्टी सेकंड्स में।
नहीं नहीं, आप सुनिए सुनिए, आप बोल रहे नहीं, आप बोल रहे विपक्ष टूट गया, विपक्ष टूटा नहीं, विपक्ष टूटा नहीं।
अच्छा क्यों नहीं गई दीदी?
Congress और सी पी एम बंगाल में यहां पर पब्लिक को पब्लिक को हैरास करेगा और वहां पर हमको Congress के साथ बैठ के एनआरसी CAA का विरोध में उसके साथ बैठक करना पड़ेगा, ऐसा हम काम नहीं करेंगे। नंबर एक। नंबर दो, आपने कभी आपका पैनल में कभी बोला ये क्यों आज पैंतालीस साल में अभी जो बेकारत्व है इतना बढ़ गया, क्यों G D P growth four point five percent है, आपने ये कभी बोला?
आप पहले Zee News देखिए सर, पहले आप Zee News देखिए, उसके बाद सवाल पूछिएगा।
क्यों नहीं बोला कि नोटबंदी के बाद में जो सौ के ऊपर आदमी आज चला गया, क्यों नहीं आपने उसके ऊपर डिबेट किया?
आपसे जो सवाल पूछ रही उसका जवाब दीजिएगा मुझे।
क्यों ब्लैक मनी रिटर्न नहीं आया?
आप उसको आप मुझे मत बता, वही बात हो गई, कुल मिला के आप वहीं आ गए। आप लोगों को एंकर की नौकरी इतनी अच्छी लगती है, आप लोगों को एंकरिंग इतनी प्यारी लगती है सर, आप लोग चैनल्स में अप्लाई कीजिए एंकरिंग के लिए, इस पे डिबेट करें।
क्यों इंडियन इकोनॉमी आज ऐसे पर्याय में है? आप बार बार नागरिकता जो कानून, आदित्य त्यागी जी आप अगर बोलने नहीं देंगे तो कैसे होगा?
सर आप बोल रहे हैं डेढ़ मिनट से, डेढ़ मिनट से आप बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, आप तो असली बात सुनेंगे ही नहीं, इसलिए हम लोगों को इसलिए हम लोगों का बोलने नहीं देंगे, हम जानते हैं बोलने नहीं देंगे।
आपको एंकर को ये बताना है कि किस टॉपिक पे डिबेट करनी है, क्योंकि एंकर आपसे सवाल पूछ रहा है। एंकर आपसे सवाल ये पूछ रही दीदी क्यों गई गई क्यों नहीं गई मीटिंग में, आप एंकर को बता रहे हैं आपने इस पर डिबेट क्यों नहीं किया, आपने उस पर डिबेट क्यों नहीं किया।
अरे सुनिए ना, हिंद सुनिए सुनिए, अरे इतना इतना, अरे आदित्य त्यागी जी आप तो एंकर है, आप तो सुनेंगे ना, आप सुनिए ना।
अरे आपसे जो सवाल है उसका जवाब दीजिए ना सर, आपसे सवाल पूछ रही हूँ,
अरे कितना सुनाएंगे, दो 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 मिनट से और मुद्दे पे
कितना सुनाएंगे, दो ढाई मिनट से आपको सुन रही हूं मैं।
हमको सवाल पूछ रहा है, मैं आपको सवाल पूछ रहा हूं, आप बोलने दीजिए, बोलने दीजिए।
आ ही नहीं रहे और दो मिनट से बोले जा रहे हैं। आप यही कलकत्ता में करते हैं, रोज ममता जी Mamata Banerjee झंडा
अगर बोलने नहीं देंगे मैं चुपचाप रहूंगा ना।
एक सेकंड रोकिए जरा।
लेके निकल जाती है, लेकिन लेकिन ये नहीं बताती कि उनका
हाँ हाँ ठीक है ठीक है,
सुनिए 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 सुनिए, ये बंगाल में एनआरसी नहीं होगा, बंगाल में एनआरसी नहीं
कौन सा हक चला गया।
एनआरसी आया, एनआरसी आया, एनआरसी का बिल आया, सौरभ प्रियदर्शी एनआरसी का बिल आया।
होगा। अरे और एक बात मैं बोलना चाहता हूं, आप एक बार सुन लीजिए, सुनिए सुनिए, CAA एनआरसी सब एक है, सभी एक है, सभी एक है, सब एक है, कोई अलग कुछ नहीं है,
अरे जवाब भी दे लीजिए, सुनाते रहेंगे कैसे? सब एक, क्या सब एक है क्या?
अरे भाई मुझे
लॉजिक तो
कोई अलग कुछ नहीं है।
ये बता दीजिए,
बताइए। अच्छा, आपने CAA का एक्ट पढ़ा है?
और एक बात आप सुन लीजिए, जब सुनिए सुनिए, जब हिंदू प्रॉब्लम में पड़ता है भगवान को पुकारता है।
वो तीन पेज का एक्ट पढ़ा है आपने?
प्लीज आदित्य जी, मैं आपको
अरे आप बता दीजिए आपकी नागरिकता चली गई,
आपने CAA का एक्ट पढ़ा है?
रिक्वेस्ट कर रहा हूं, बोलने दीजिए, आप बोलने दीजिए।
आपकी नागरिकता चली गई CAA के कानून से।
ठीक है, सब एक है दिव्या राजनाथ आपका काउंटर।
हिंदू जब अरे हिंदू जब प्रॉब्लम में पड़ता है वो
मैं क्या बोलूं
मैं
भगवान को पुकारता है, मुस्लिम अल्लाह को
सौरभ प्रियदर्शी, अब आपके एक्नॉलेजमेंट
सौरभ जी,
पुकारता है, और
में क्या बोलूं।
सौरभ जी दो मिनट रुक जाइए,
नरेंद्र मोदी पाकिस्तान को
ठीक है आप बोलिए
सौरभ जी दो मिनट रुक जाइए, थोड़ा सा ब्रेक लगाइए और सुनिए।
पुकारता है। वो पाकिस्तान के क्या प्रॉब्लम है उसको सामने लाता है।
आप अब हमारी भी सुन लीजिए।
अरे भारत का क्या प्रॉब्लम है, भारत में क्या प्रॉब्लम है उसको नहीं बोलता है।
प्रॉब्लम है कि आपके जैसे लोगों को समझ ही नहीं है कि मुद्दा
आप
क्यों इंडियन
क्या है।
आप ये बता दीजिए, आपने
इकोनॉमी आज इस चार
अरे आप बुद्धि
CAA
पॉइंट पाँच
को घर में
एक्ट पढ़ा है?
आ गया जी डी पी, ये नहीं
छोड़ के आ जाते हैं टेलीविजन चैनल पर,
सिटीजन
बोलता है।
आपको मुद्दे के बारे में पता ही नहीं मुद्दा क्या है।
अमेंडमेंट एक्ट आपने पढ़ा है?
दिव्या दिव्या सुन लीजिए, सौरभ प्रियदर्शी
मुझे
बात CAA की हो रही है, एन आर सी लोग
जी, सौरभ
सौरभ
एन आर सी पे
प्रियदर्शी जी अब सुन लीजिए
जी,
पहुंच जाते हो,
सर, अभी हो गई
सौरभ जी,
बंगाल में एन आर सी हो।
दीदी की बात जिसमें आप दीदी की बात कर ही नहीं पाए। ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है दिव्या।
सौरभ जी, आप आप थोड़ी देर सुन लीजिए, आप देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। आपके पास कोई लॉजिक नहीं है कि आप इसे अगेंस्ट में जा रहे हैं CAA, और एन आर सी के साथ जोड़िए मत, क्योंकि एन आर सी तो अभी टेबल में ही नहीं आया, टेबल ही नहीं हुआ, उसका बिल ही नहीं बना।
जो वो बात बात में पाकिस्तान को बुलाता है।
आप क्या, आपको पता ही नहीं है कि उसके अंदर है क्या, आप किसका विरोध कर रहे हैं पहले समझ नहीं आ रहा। दूसरी बात, आपने लगता है CAA पढ़ा नहीं, ये भारतीय मूल वासियों के लिए है नहीं, ये उन लोगों के लिए जो वहाँ तीन कंट्रीज पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज के लिए, उससे आपका कोई रिलेशन नहीं है। फिर आपको क्यों इतनी तकलीफ हो रही है, दिल में इतना दर्द क्यों है?
दिव्या जी, दिव्या जी एक्ट तो आपने भी पढ़ा है, कहीं पर
और दूसरी बात, एक सेकेंड, नहीं दूसरी
प्रेम कुमार जी, प्रेम
पर्सिक्यूटेड
बात, आप एक सेकेंड रुक जाइए।
कुमार जी आपको नहीं इंटरप्ट कर रही
माइनॉरिटीज की चर्चा है क्या?
दूसरी बात, आप मुझे बताइए
कहीं
प्रेम कुमार जी, आपको
कि विपक्ष की जो
पर कहीं पर उत्पीड़ित
आपको इंटरप्ट नहीं कर रही
बात हो रही है, विपक्ष
अल्पसंख्यक
थी, वन बाय वन
बहुत
लिखा है क्या?
प्लीज।
मैं बताऊंगा,
आगे बढ़ चढ़कर बोल रहा था कि हम पूरे भारत को बंद कर
आप बताइए ना, एक्ट में कहां पर लिखा है? क्यों आप फालतू की बात बता रही
उसके
देंगे, ये कर
हैं?
एम्स और ऑब्जेक्टिव
आपने नहीं पढ़ा
देंगे, वो कर देंगे।
पढ़िए आप,
मुझे बताइए,
है, आप दूसरों को बताती है।
एम्स और ऑब्जेक्टिव पढ़िए
आज Mamata Banerjee, अरविंद
आपने नहीं पढ़ा है,
आप।
केजरीवाल कहाँ है?
एक्ट में कहां लिखा है कि उत्पीड़ित
वो नहीं है आपके
एक्ट क्या एम्स एंड ऑब्जेक्टिव
अल्पसंख्यक?
साथ, क्योंकि उन्हें समझ आ गया कि आप पॉलिटिक्स के पीछे
अमेंडमेंट का पढ़िए, उसमें लिखा हुआ है।
नहीं लिखा है।
जो
आपने नहीं पढ़ा, आपने सिर्फ एक्ट
आ,
जो
के अंदर देखा,
आप
भारत को
एम्स और
आपने नहीं
तोड़ने की
ऑब्जेक्टिव नहीं देखा।
पढ़ा है, उसमें उत्पीड़ित अल्पसंख्यक का एक शब्द भी नहीं है।
कोशिश कर रहे हैं, उनको समझ में आ गया।
अरे भाई, एम्स और ऑब्जेक्टिव पढ़िए उस बिल के, उसमें लिखा हुआ है। एम्स और ऑब्जेक्टिव पढ़िए उस बिल के, साफ लिखा हुआ है।
Divya twenty seconds बात पूरी कीजिए प्लीज, मुझे ब्रेक में जाना है
आप पूरा
एम्स
जल्दी से।
पढ़ते नहीं है।
एम्स तो आप आकर के मैदान में बता रहे हैं।
CAA में पर्सिक्यूटेड वर्ड नहीं
प्रेम
क्यों नहीं है?
लिखा है,
कुमार जी, प्रेम
जी
CAA में
निगम साहब,
कुमार जी पांच पांच मिनट आप
पर्सिक्यूटेड
मुसलमानों का नाम क्यों नहीं
लोगों को
वर्ड नहीं लिखा
है?
मिलेंगे, ब्रेक में पढ़िएगा,
है, लेकिन
सब
बैठ के
उसमें
धर्मों के साथ
पढ़िएगा।
माइनॉरिटीज का भी लिखा है और
इस्लाम क्यों नहीं है उसमें?
अब विवेक
माइनॉरिटी क्लियरली
हम ये
श्रीवास्तव जी को
डिफाइन की
पूछना चाहते हैं।
बोलना।
गई है CAA में कि जो वहां पर लोग जो वहां पर पर्सिक्यूटेड फील कर रहे हैं वो आ सकते हैं हमारे यहाँ पे देश में, सिटीजनशिप ले सकते हैं।
सर्वधर्म सद्भावना इस देश में, इस देश में सर्वधर्म सद्भावना है, तो मुसलमानों का नाम, इस्लाम का नाम अन्य धर्मों के साथ उस लिस्ट में क्यों नहीं है?
आप इसको समझने की कोशिश करिए, इसमें आप अपने छोटे स्तर से इसे समझेंगे और लोगों
हम पूरा
और ये
को
समझ चुके हैं,
चाहते हैं
भड़काएंगे, ऐसे
ये संविधान
शिकार और शिकारी
काम नहीं
की
को एक ही कमरे में
चलेगा।
सेक्युलर भावना के खिलाफ है।
रखा जाए। जो
आप अंबेडकर के
एक सेकेंड
बलात्कारी है और बलात्कार
कॉन्स्टिट्यूशन को ही हटा देंगे,
एक सेकेंड
कर रहा है उस लड़की का, उसको एक ही कमरे में
आपका बस चले तो आप मनुस्मृति
एक सेकेंड,
रखा जाए। विवेक श्रीवास्तव
ले आएंगे।
एक छोटे से ब्रेक के लिए
समस्या
जैसे लोग।
आप मुझे रुकना पड़ेगा।
ये है,
विवेक श्रीवास्तव जी, सर अगर बिल का मूल ही है अल्पसंख्यक पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में, तो सर फिर मुसलमान कैसे होगा उसमें? क्या मुसलमान अल्पसंख्यक है इन कंट्रीज में? ये बेसिक सवाल है ना, ये बेसिक जिस जिस बिल की फाउंडेशन ही अल्पसंख्यक है, आप उसे कंप्लीटली डिफरेंट एंगल पर क्वेश्चन कर रहे हैं।
में हिंदुइज्म के साथ, बुद्धिज्म के साथ इस्लाम क्यों नहीं है?
छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं।
नहीं नहीं, अल्पसंख्यकों में शिया।
लेफ्ट तो फिर भी अल्पसंख्यक है।
तो Zee News पर सवाल लगातार यही, जिस तरह से विपक्ष बिखरा नजर आया कल, जिस तरह से विपक्षी पार्टियों की मीटिंग हुई, लेकिन न Mayawati, न Mamata Banerjee, न अरविंद केजरीवाल और यहां तक अखिलेश यादव ने भी दूरी बनाई। उसके बाद सवाल यही, क्या विपक्ष का भ्रमजाल खासतौर पर नागरिकता कानून, एन आर सी और एन पी आर को लेकर जो एकजुटता दिखाने की कोशिश और साथ खड़े होने का दावा विपक्ष बार बार कर रहा था, क्या वो अब टूट चुका है? लेकिन प्रेम कुमार जी, कुल मिलाकर अगर जिस बिल का फाउंडेशन ही माइनॉरिटीज हैं और आप उसे कंप्लीटली डिफरेंट पर्सपेक्टिव पर लाकर, डिफरेंट एंगल पर लाकर, डिफरेंट एजेस पर लाकर उस पर डिबेट करना चाहते हैं, सर छात्रों को भरमाया जा सकता है लेकिन आम वोटर को नहीं।
देखिए, ये जो CAA का कानून है, सी CAA का कानून, देश जब प्रधानमंत्री अमित शाह कन्विंस नहीं कर पा रहे देश को, पूरा देश पर सड़क पर खड़ा है, तो उनसे पूछे कि
आप तो आपस में एक दूसरे को कन्विंस नहीं कर पा रहे।
पूरा देश कहां से खड़ा हो गया?
क्यों नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं कर पा रहे। देखिए, आप बोल लेने दीजिए, आप आपका भी वक्त
निन्यानवे पॉइंट नौ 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 परसेंट लोगों ने नहीं
एक सेकंड, एक
आएगा, ए, एक
लिया हिस्सा।
सेकंड, एक सेकंड, आप काउंटर कर लीजिएगा।
दो लाइन ही बोलूंगा, ज्यादा नहीं। देखिए देखिए CAA को लेकर के जो हम शरणार्थियों को शरण देने की, नागरिकता देने का कोई विरोध नहीं कर रहा है, एक बात। दूसरी बात है कि इस CAA के बगैर भी उनको दिया जा सकता था, आप टाइम फ्रेम केवल बढ़ा लेते, उसमें धर्म का जो क्लाउज आपने लाया, नागरिकता को जो धर्म से जोड़ा, ये आपने बेसिक जो हमारे देश का जो चरित्र है उसके साथ खिलवाड़ हुआ है, इसलिए विरोध हो रहा है, एक बात।
बिल्कुल नहीं है, कोई खिलवाड़ नहीं है, कोई खिलवाड़ नहीं है।
दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि नागरिकता,
अब आप काउंटर ले लीजिए, काउंटर ले लीजिए। देश रतन निगम, उसके बाद दिव्या, एक एक करके प्लीज।
आप मुझे आप मुझे
देश रतन निगम ट्वेंटी सेकंड्स और ट्वेंटी सेकंड्स दिव्या।
देखिए बड़ा देखिए इनको मैं बता दूं, हमारे संविधान में एक जो बहुत बड़ा आदर्श या प्रिंसिपल है वो उचित वर्गीकरण का है, रीजनेबल क्लासिफिकेशन, जिसके तहत यहाँ की माइनॉरिटीज मुसलमानों को हमसे बेहतर और सुविधाएं और अधिकार दिए गए, उसी के तहत ये लाया गया। और दूसरा, ये देने का नहीं है, ये किसी की नागरिकता छीनने का नहीं है। और शाहीन बाग का मैं एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल आपको देता हूं।
देखिए आप कुछ और जवाब दे रहे हैं, प्रश्न कुछ और था,
एक मिनट एक मिनट एक एक मिनट एक मिनट वही मैं आपको संविधान ही समझा रहा था। दूसरा, मैं शाहीन बाग का मैं बता दूं, शाहीन बाग जो एक कॉलोनी है वो एक अवैध कॉलोनी है, यमुना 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 बैंक पे जो बनी हुई है, जो बन नहीं सकती, वहां पे लोगों को बोल दिया गया है कि इस कॉलोनी से आपको निकाल दिया जाएगा, तो वहां उनसे बात करेंगे, वो CAA के बारे में नहीं जानते, वो कहते हैं हमको निकाल दिया जाएगा।
ये कुछ और बात कर रहे हैं मैम, इनको रोका जाए। इनका कहना है कि सारे लोग जो विरोध है वो किसी अन्य
वो शाहीन बाग को
तो आप कह रहे हैं लोगों को भ्रमित किया जा रहा है,
कारण से इकट्ठा हुए हैं, ये हाँ ये ये
Zee News पे भी
भ्रमित किया जा रहा है।
कह रहे हैं, ये
दिव्या, दिव्या, दिव्या,
जी जी न्यूज
विरोध को समझना नहीं चाहते।
ये एक सेकेंड, एक एक करके,
Zee News पे भी मिस कॉल के थ्रू बहुत लोगों ने, I think कितने लाख, एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने अपनी
एक करोड़ से ज्यादा।
बल्कि Zee News ने रास्ता दिखाया, प्रधानमंत्री जी को उतना सपोर्ट नहीं मिला जितना जी Zee News ने इकट्ठा किया CAA पर, एक करोड़ से ज्यादा।
सहमति भरी। और फिर उसके बाद तो आप कह रहे हैं, तो आप मान रहे हैं ना कि सपोर्ट कर रही है पूरी भारत, आप मान रहे हैं कि पूरी भारत सपोर्ट कर रही है, फिर आप पूरे,
प्रधानमंत्री जी को समर्थन नहीं मिला, उनके ट्वीट को समर्थन नहीं मिला, उनके कैंपेन को समर्थन नहीं मिला। आज देश BJP से नाराज है, प्रधानमंत्री जी से नाराज है कि उन्होंने देश को धर्म के आधार पर बांटने की
कोई नाराज नहीं है, गलत बात मत बोलिए, गलत मत
आप
कोशिश की है,
बोलिए,
आप महिला की आवाज ना
साबित हो
लोगों को बेवकूफ बनाने की जरूरत नहीं, लोग
दबाइए। आ रहे हैं, एक ही पैनल में उनको बोलने दीजिए।
अब बोले ना, बोले ना
बेवकूफ नहीं है। और
पैनल
मैडम,
दूसरी बात सुनिए, आप सुनिए, आप बात
में
अदिति जी मैं बोलूं?
सुनिए, अब आप बहुत बोल चुके हैं, आप बहुत बोल चुके हैं, अब आप सुन लिए।
एक सेकंड सर, दिव्या की बात पूरी हो जाए फिर आप बोलिएगा सुदेश वर्मा जी।
देखिए, CAA का भारत के लोगों से कोई कनेक्शन नहीं है, लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश मत कीजिए।
हाँ कनेक्शन नहीं है तो फिर भारत में लागू क्यों हो रहा है? लागू होता है तीसरे देश में, कनेक्शन ही नहीं है भारत से, क्या बात कर रही है आप?
मैं बताती हूँ, मैं बताती हूँ, आप आप धर्म धर्म किए जा रहे हैं। मुझे एक चीज बता दीजिए, जो तीन इस्लामिक कंट्रीज हैं
प्रेम कुमार जी,
भारत से कनेक्शन ही नहीं है कह रहे हैं।
उसमें जो मेजोरिटी है वो इस्लाम लोगों की है, इस्लामिक लोगों की है, वो कैसे?
प्रेम कुमार जी, इतनी असहिष्णुता एक महिला की आवाज से एक डिबेट में, इतनी असहिष्णुता, इतनी असहिष्णुता,
अरे कितने लोग सपोर्ट करेंगे, गलत बोल रहे हैं उस पर।
मैं तो कर रहा हूं
सिंगल लाइन के
इतनी
सपोर्ट, मैं तो
इंटरवेंशन को आप
असहिष्णुता,
मैं तो सपोर्ट
मानते हैं कि गलत है?
हाँ इतनी असहिष्णुता, अभिव्यक्ति की आजादी, यही सब बातें बुलंद करते हैं ना आप।
कर रहा हूं।
अभिव्यक्ति की आजादी पूरी है,
डिबेट में आप लोग एक्सपोज
मैं
हमें
हो जाता है, आप
चुपचाप
बोलने नहीं दिया जाता
बोलने
आपकी बात सुन
है।
नहीं दे रहे उनको।
रही हूँ।
कितनी देर से कोशिश कर रही है, तीन मिनट से she wants to speak, आप हर बार जाकर इंटरप्ट कर देते हैं सर। सुन तो लीजिए दिव्या, जल्दी से ट्वेंटी सेकंड्स, उसके बाद सुदेश वर्मा जी।
देखिए, जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान है, ये इस्लामिक कंट्रीज है और वहां के अगर किसी दो आ, मुस्लिम गुटों में बीच में लड़ाई हो रही है या असहमति है तो वो एक सेक्ट एक सेक्ट की प्रॉब्लम है, वो एक रिलीजन की प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वहां पर जैसे हिंदू, क्रिश्चियंस हैं, सिख हैं, वो एक अलग रिलीजन है और वो माइनॉरिटी में काउंट होते हैं और उनको पर्सिक्यूट उनके धर्म के नाम से किया जा रहा है।
अरे धर्म के चश्मे से बाहर आके देखिए उत्पीड़न को।
अब आप कहते हैं कि CAA पे CAA
अरे भाई वो धर्म के नाम पे ही करते हैं।
ठीक है,
को धर्म की लेंस से क्यों देखा गया, इसे कॉमन सेकुलर क्यों
एक सेकेंड, ठीक है,
हिंदुस्तान में कभी धर्म के आधार पर नहीं देखा गया
नहीं बनाया गया? ये हमारे
एक
चीजों को,
अपने देश के लोगों पे
सेकेंड।
नागरिकता को आप धर्म से
प्रेम कुमार जी,
लागू नहीं होता है, आप इसको
जोड़ रही हैं।
प्रेम कुमार जी
समझने की कोशिश
जी जी जी
सुनिए मेरी बात सर।
कीजिए।
जी
आओ डिबेट के अंदर पढ़ के आओ, पढ़ के आते नहीं BJP वाले।
आपने जो Zee News को मिस कॉल का जिक्र किया ना सर, वो CAA के समर्थन में ही था सर, पाकिस्तान के समर्थन में नहीं था।
हाँ बिल्कुल था CAA के समर्थन।
CAA के समर्थन में वो मिस कॉल थे।
मैंने कहा कि उतना समर्थन भी प्रधानमंत्री को नहीं मिला, BJP को नहीं मिला, मैंने कहा।
ठीक है, ठीक है। सुदेश वर्मा जी, सुदेश सर आप जवाब भी सुनिए सर।
अदिति जी, एक तो मुझे जानते हैं थोड़ा प्रॉब्लम आपसे भी है कि आप सबको राजनीतिक विश्लेषक बोल देते हैं, इससे आपके दर्शक थोड़ा भ्रमित हो जाते हैं। इनका पॉलिटिकल एफिलिएशन क्लियर होना चाहिए।
सर सभी को हमसे प्रॉब्लम है सर, सुनिए सुदेश वर्मा जी, सभी को प्रॉब्लम है सर। किसी को ये प्रॉब्लम है मैं उनका सवाल नहीं पूछती हूँ उनकी पॉलिटिक्स वाला।
नहीं, पॉलिटिकल, इनका पॉलिटिकल एफिलिएशन क्लियर होना चाहिए ना।
किसी को प्रॉब्लम है मैं चुभने वाला सवाल क्यों पूछती हूँ। किसी को प्रॉब्लम है कि
नहीं, आप बताइए, राजनीति
अरे
उसको एंकर ही
सभी
हमें कोई
बनना है तो डिबेट में ही
सभी
प्रॉब्लम नहीं है अदिति
आकर बैठ
सभी
जी,
जाना है सर।
राजनीतिक
हमें कोई
आपकी आपकी
विश्लेषक हैं तो
प्रॉब्लम नहीं है।
नाराजगी भी सिर आंखों पर सर,
आपके दर्शक कंफ्यूज
नहीं नहीं हमें कोई
आपकी नाराजगी भी,
होते होंगे।
प्रॉब्लम नहीं है,
इनके पॉलिटिकल एफिलिएशन को
हम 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 सबकी बात सुन लेते हैं
हम कोई नाराज नहीं
क्लियर कर दीजिए
सर, कोई बात नहीं सर,
है, हम खुश हैं।
पहले।
हम में सहिष्णुता है, कोई बात नहीं, हम सुन लेते हैं सबकी बात।
ये राजनीतिक विश्लेषकों को केवल एक तरफा सत्ता के
बोलिए सुदेश वर्मा जी।
हाँ, राजनीतिक विश्लेषकों को बोलिए कि विवेक श्रीवास्तव लेफ्टिस्ट हैं, प्रेम कुमार के पार्टी का एफिलिएशन
साथ बोलना चाहिए, वो कह रहे हैं।
सर विवेक श्रीवास्तव का तो यही था,
बताइए, तब दर्शकों को समझ में
हाँ तो है
मैंने लेफ्टिस्ट ही बोला है
आएगी।
लेफ्टिस्ट तो क्या हो गया,
उन्हें, मैंने लेफ्टिस्ट ही बोला उन्हें सर। प्रेम
तो क्या हो
नहीं, बाकी देखिए
कुमार जी का मैंने बताया वो
गया?
सब राजनीतिक विश्लेषक हैं आपके यहाँ।
Congress की आइडियोलॉजी से इत्तेफाक करते हैं,
हाँ लेफ्ट बोला है, बोलिए
अच्छा अदिति
मैंने बोला है।
तो क्या हो गया?
जी, अब अब मुद्दे पर आते हैं।
हम लेफ्टिस्ट हैं और हम खुश हैं,
अदिति जी, अदिति जी,
हाँ जी बोलिए सर, मुद्दे पे आ जाइए सर।
हम खुश हैं इस चैनल पे, हम खुश हैं इस डिबेट
अदिति जी देखिए,
ठीक है सर,
में, हमें बोलने का मौका मिला।
लाख कोशिश कर लीजिए, ला अरे सुन लीजिए वामपंथी मित्र, वामपंथी मित्र सुन लीजिए, लाख कोशिश कर लीजिए, जो लोग आए हैं उनको नागरिकता देने से आप नहीं रोक सकते।
आप नाराज घूमिए।
ये भारत का
कोई रोकना नहीं चाहता।
पॉइंट लेके नहीं आएंगे डिबेट में तो नाराज होके जाएंगे आप।
कमिटमेंट है और भारत अपने कमिटमेंट को पूरा करेगा। आपको जो करना है आपके बस में है, जो कर लीजिए।
आप पढ़ के आइए पहले, आपने बिल ही नहीं पढ़ा है, आपने CAA पढ़ा ही नहीं है।
और हमारे मित्र जो बंगाल के हैं, इनको बता दीजिए अपने सारे औजार को तैयार करके रखें चीरने फाड़ने के लिए, क्योंकि बंगाल में इनकी सत्ता को हम पलट देंगे।
अरे कोई औजार नहीं, गांधी के रास्ते पे आंदोलन करेंगे, गांधी के रास्ते पे आंदोलन
वामपंथी, Congress और तृणमूल सब मिल जाओ,
हम लोग तैयार
करेंगे,
सब मिलने के बाद भी पलटेंगे
है आप लोगों के
अरे
शांतिपूर्वक आंदोलन
तुम्हें,
तरह, आप
करेंगे,
टी एम सी वाले से भी तो पूछ
क्योंकि जनता
लोगों के तरह सब
संविधान को
लीजिए,
तुम्हारे
काम लोग
बचाएंगे,
खिलाफ खड़ी
काम हम
वो तो चीरने की
हो गई है।
लोग रात में नहीं
अंबेडकर
बात कर रहा है।
करते ना।
के नाम को रोशन करेंगे
वामपंथी का तो वजूद
अरे स्क्रीन में
BJP का
और
ही खत्म हो चुका
काम है
तुम्हारी
आप लोग सात
है,
मनुस्मृति नहीं आने
रात में काम करना,
Congress का
लीजिए एक बार
देंगे,
कितने दिन तक पल्लू पकड़ के
उनसे भी पूछ लीजिए।
तुम्हारी
रहोगे,
आप लोगों
मनुस्मृति नहीं आने
स्क्रीन
खत्म
का काम है
देंगे।
हो चुके
में जो चीरने
रात में काम
हो।
की बात कर रहे थे,
करना।
तुम जो
हरा
अभी तो
मर्जी कर लो,
कुर्ता पहन के।
शुरुआत हुई है इस जंग की।
हम सब लोग तैयार है, हम सब
ये
अरे विवेक जी,
लोग तैयार है।
CAA जो है, ये
इस देश का संविधान बचा
हम रात में काम नहीं
नागरिकता दे दी है
रहेगा,
करते,
तेजस्वी जी से पूछ
दलितों को।
हम रात में गवर्नमेंट
तुम्हें
लीजिए एक बार, वो
तुम
जितना भी
को हमला
चाहते
करना है
हरा कुर्ता
करते,
थे कि वो
करो।
पहन के वो चीरने की
दलित
हम रात में
बात
मुसलमान बन
रोड
तुम्हारी
कर रहे हैं।
बतिंग नहीं करते,
जाए, क्यों? तुम
मनुस्मृति और ये दस हजार
हम रात
चाहते थे कि वो दलित
पांच हजार साल की
में करते नहीं है।
मुसलमान बन जाए वहां
संस्कृति, ये
एक एक करके।
पर, वो
आप लोग रात में
अंधविश्वास, ये हम नहीं आने
मुसलमान नहीं बने तो तुम्हें दुख हो
जे एन यू के ऊपर हमला
देंगे।
रहा है।
करते हैं। आपको जो गुंडा लोग है ए बी वी पी का, वो ए बी वी पी का ए बी वी पी का जो गुंडा लोग है, आप रात में उसको हमला करते हैं,
अरे वामपंथी इस्लामिस्ट से मिल गए, हमें पता है, हमें पता है कि इस्लामिस्ट से गठजोड़ हो चुका है तुम्हारा।
कहाँ चलेगा टॉपिक, क्या है,
तो तुम्हें
है ना, रात में
बोल क्या रहे हैं?
दुख इस बात की है कि हम दलितों को नागरिकता दे रहे हैं, सत्तर प्रतिशत दलित हैं, वही फॉरवर्ड कास्ट के होते
करते हैं आप लोगों को। आप स्टूडेंट को मारते हैं आप, ये तो
तो इस
तो तुम आ जाते,
आपका काम
वक्त की बड़ी खबर
बोलते अच्छा हो
ही है।
आपको दे रहे हैं,
रहा है।
अरे भैया तुम किसी को नागरिकता
आप मिस कॉल
नागरिकता कानून को
नहीं
ये
देते हैं,
दोगे।
केरल सरकार ने
हमारे
बोलिए मिस कॉल।
सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। केरल पहला राज्य, अब यही बात हो रही थी कि अब जुडिशरी का दरवाजा खटखटाइए। देखिए केरल सरकार पहुंची है कोर्ट में, CAA के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दी है। कानून धार्मिक आधार पर भेदभाव करता है, नागरिकता संशोधन कानून, ये केरल सरकार की दलील है। तो केरल पहला राज्य है जिसने CAA के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दी है और इस कानून को देश की सर्वोच्च अदालत में केरल सरकार द्वारा चुनौती दी गई है। आप बोलिए बोलिए सुदेश वर्मा जी, चली गई केरल सरकार अब कोर्ट में।
देखिए देखिए अगर ये कानूनी लड़ाई लड़े तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पार्लियामेंट में लड़ाई को हारने के बाद स्ट्रीट में आके उस लड़ाई को न लड़ें।
अरे हम लड़ेंगे तुमसे, हम गांधी के
पार्लियामेंट लॉ
आपने कभी सड़क पर
रास्ते पे आंदोलन भी
बनाता है,
राजनीतिक लड़ाई नहीं
करेंगे,
स्ट्रीट
लड़ी क्या
कोर्ट में भी
में आके अराजकता मत
सुदेश वर्मा जी?
लड़ेंगे, पार्लियामेंट में भी लड़ेंगे,
फैलाएं।
राजनीतिक लड़ाई के विरोध में है क्या
अरे
हम
आप
पार्लियामेंट में भी हारोगे,
तुमसे लड़ेंगे
राजनीतिक दल के तौर पर?
बाहर भी हारोगे, तुम्हारी औकात नहीं लड़ाई की।
और तुम्हें कॉन्स्टिट्यूशन खत्म नहीं करने देंगे।
औकात से ज्यादा बोल रहे हो, जे एन यू तक रह गए हो, सिर्फ जे एन यू तक रह गए हो विवेक श्रीवास्तव, औकात से बाहर आके बात नहीं
अंबेडकर का कॉन्स्टिट्यूशन है, हम बचाएंगे। सड़क पे लड़ेंगे, कोर्ट पे लड़ेंगे, पार्लियामेंट में
नहीं नहीं सर, ऐसे नहीं,
करो, अच्छा नहीं
लड़ेंगे,
ऐसे नहीं, एक सेकंड, एक
लगता है।
लड़ेंगे तुम्हारे से।
कभी कभी आपकी भी
एक करके, एक एक करके,
ज्यादा जोर से बोलने से तुम्हारी राजनीतिक ताकत ज्यादा
संख्या दो होती थी, कभी किसी ने आपकी औकात के
एक एक
नहीं हो जाएगी।
बारे में नहीं उठाया था सवाल।
करके। आप लोग आप लोग कैसे लफ्जों का इस्तेमाल
राजनीति में
शांति के रास्ते पे चलेंगे,
करने लग जाते हैं,
औकात जैसी बातें नहीं
तुम लोगों ने
आप लोग
बोली जाती
कभी
लेकिन लड़ाई जारी
हैं।
भी
कैसे लफ्जों का इस्तेमाल करने लगते
रहेगी।
राष्ट्रीयता को प्राथमिकता
हैं? प्रेम कुमार जी,
मैं तो अच्छे शब्द इस्तेमाल
दी ही नहीं।
नहीं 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 सर, आपको
कर रहा हूं, मैं तो
मैं यहाँ पर बोलना
आपको इस तरह के शब्दों के इस्तेमाल से
सही से बता रहा हूं।
कार्ल मार्क्स के कार्ल मार्क्स के पेज
बचना चाहिए, चाहे कोई भी हो, चाहे
अब मैं बिल्कुल
से डांस
कोई
नहीं करना
कैपिटल से
भी हो। आप लोग मुद्दे पर रहते नहीं
चाहता, ना करता हूं ना
नेशनलिज्म तो
है, मुद्दे
करूंगा।
निकला ही नहीं,
पर रहते नहीं है, आप लोग मुद्दे पर रहते नहीं है।
क्योंकि इन्हें पता है जो हम लोग बोल रहे हैं वो लड़ाई हार चुके हैं।
ये राजनीतिक आंदोलन में आपको विश्वास नहीं है, आपने कभी नहीं किया सड़क पर
अरे पढ़ के आओ बेल सुदेश वर्मा
अरे भैया,
आंदोलन।
जी,
जो मुद्दा सेटल हो चुका पार्लियामेंट में,
अरे आपने संसद पर लगातार
पढ़ के नहीं
प्रेम
बयान बाइकाट करके राजीव गांधी से इस्तीफा लिया था, भूल गए?
उसमें काहे का आंदोलन? जो पार्लियामेंट में सेट
वो बिना पढ़े
आपने पूरे
को उस
डिबेट में आते हैं,
देश में देश
पर काहे का आंदोलन?
पॉइंट होता नहीं है,
में बंदी करवाए थे
आंदोलन करो क्रीमी के
ट्रेलर
एक के बाद एक लगातार, भूल गए?
खिलाफ, आंदोलन करो अगर लग रहा है इकोनॉमी हम नहीं कर रहे हैं ठीक से, तो CAA पर क्या आंदोलन?
आप आंदोलन विरोधी हो गए आज सत्ता में जाने के बाद। अरे आंदोलन से आपकी पार्टी पैदा हुई थी, भूल गए आप?
कुछ चंद हजार लोगों को नागरिकता दी जा रही है, वो भी तुमसे समझ में नहीं आ रहा है क्यों दी जा रही।
अरे सत्ता जब सत्ता जब अनदेखी करने लगती है जनता की,
अरे उनका हक है भारत पर, उनका भारत पर हक है।
को दे दो ना, हमने
बहुमत जब
वो
कहा मना किया?
अल्पसंख्यक अल्पमत
नहीं आ पाए थे उन्नीस सौ
अगर कोई मुसलमान
का विश्वास नहीं
सैंतालीस में
पीड़ित है उसको
लेता है तो
क्योंकि वो अमीर नहीं थे, उन्हें
शिया बलूची अहमदिया
अल्पमत को आना
मार दिया जाता।
उनको भी सब एक
पड़ता है।
समझ में आ रहा है
अल्पमत की
समान है,
तुम्हें?
आवाज हमेशा दबाई
ये बात समझ
सब इंसान एक
नहीं जा
नहीं
है,
सकती।
आती?
सब धर्म एक है, सब जातियां एक हैं।
अल्पमत बोल रहा हूं,
सब
क्यों नहीं
अल्पसंख्यक नहीं बोल रहा हूं।
धर्म है कि धर्म के नाम पर पाकिस्तान दे
मानते हो? क्यों नहीं
अल्पमत।
दिया,
मानते हो इस बात को कि
आप लोग किस लेवल पर डिबेट कर रहे हैं भाई?
उसके बाद धर्म एक है।
मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा
सब जातियां एक हैं,
हमने धर्म के नाम पर नहीं मांगा
मेरा टॉपिक क्या है और
सब इंसान एक हैं।
था,
आप लोग किस बात पर डिबेट
क्यों
धर्म के नाम पर
कर रहे हैं?
डिफरेंशिएट करते हो धर्म
अपना
आप लोग किस बात
के नाम पे?
टुकड़ा दे दिया,
पर डिबेट कर रहे हैं?
क्यों डिफरेंशिएट करते हो जाति के नाम
पाकिस्तान दे दिया।
विवेक
इस तरह की बात कर रहे हो।
पे? क्यों देश को तोड़ते हो इन आधारों पे?
श्रीवास्तव, विवेक श्रीवास्तव, मैं किस मुद्दे पर डिबेट कर रही हूँ सर?
क्यों तोड़ते हो जाति के नाम पे?
सर थोड़ा पानी पीजिए, पानी पीजिए प्लीज, थोड़ा पानी पीजिए सर। किस मुद्दे पर डिबेट कर रही हूँ सर?
नहीं, हमने तो पानी पी लिया।
हाँ सर प्लीज।
नहीं नहीं, धर्म के नाम पे देश को तोड़ रहे हैं ना।
सर मैं मैं डिबेट ही
ये बिल
कहाँ तोड़ रहे हैं भाई,
विवेक विपक्ष की
ये बिल धार्मिक
कहाँ तोड़ता है भाई?
एकजुटता को लेकर कर रही हूँ जो बिखरती दिखाई दे रही है।
सद्भावना के खिलाफ है, मैं ये कह रहा हूं।
आप आज भी वही डिबेट कर रहे हैं सर। कितने दिनों से सर आप डिबेट में आ रहे हैं, हफ्तों से डिबेट में आ रहे हैं।
नहीं, कोई सारा विपक्ष खिलाफ है, सारा विपक्ष खिलाफ है CAA के।
जो आप डे वन बोल रहे थे सर, पंद्रह दिन बाद भी वही बात बोल रहे हैं सर। क्या बात है सर?
मीटिंग में ना आने से कुछ नहीं होगा।
बल्कि मुझे कहना चाहिए महीने भर बाद भी आप वही बात बोल रहे हैं सर। प्लीज टॉपिक को समझकर बात किया कीजिए ना आप लोग।
सर मैडम टॉप टॉपिक कुछ भी हो,
क्या टॉपिक है, फिर एंकर को आप लोग पाठ पढ़ाने लगते हैं यहाँ पर दूसरे
नहीं नहीं, सारा विपक्ष
टॉपिक कुछ भी हो,
पैनलिस्ट।
खिलाफ है अदिति,
बोलना इनको रटा रटाया है।
ठीक है ठीक है। सौरभ प्रियदर्शी,
सारा विपक्ष CAA के खिलाफ है।
सौरभ प्रियदर्शी,
CAA के खिलाफ नहीं सुनेंगे।
इनसे पूछे क्यों खिलाफ है, इसका
एक सेकेंड
ये पार्लियामेंट
जवाब तो है नहीं इनके पास।
एक सेकेंड, मैं तो इनकी सियासत की बात कर रही हूँ जिसमें ये एक दूसरे के साथ ही नहीं खड़े हो रहे हैं।
ने लॉ बना दिया है, पार्लियामेंट ने लॉ बना दिया है। सारे आर्ग्यूमेंट आपने पार्लियामेंट में दे दिए थे, उस आर्ग्यूमेंट्स को धराशायी कर दिया है।
सुनिए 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 सुदेश जी, सुदेश जी, सुदेश जी, हाँ सुदेश जी, एक मैं एक बात ही मैं कर रहा हूं, मैं एक एक क्वेश्चन आपको करना चाहता हूं।
ये सुदेश जी नहीं, विवेक श्रीवास्तव बोल रहे हैं लेफ्ट के।
हाँ सुनिए ना, मैं एक बात ही बोल रहा हूं, एक सौ तीस कोटी जब वोट दिया है, जो वोटर I card लेकर वोट दिया है, इसके ऊपर आप बोल रहा है कि नागरिकता नया तरह से नागरिकता देंगे, क्यों?
औजारों को निकालिए और बजाइए, बहुत जरूरत पड़ेगी चीरने के लिए।
जब वोट देकर जो आदमी वोट देकर जो वोटर I card लेकर जो वोट दिया है, तो वोटर आई कार्ड क्यों नागरिकता का जो प्रूफ है वो क्यों नहीं हो सकता, बोलिए?
अरे भैया, कमिटमेंट है इस देश का, इस देश का कमिटमेंट है उनको नागरिकता देना। ये उनका देश है, उनका देश है।
सौरभ प्रियदर्शी ये कहाँ पे है?
उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर आते तो उनका देश
एक सेकेंड
अरे आप ये
है ये।
दिवेश वर्मा जी, एक तो सर आप सुन नहीं रहे उनकी
हमको बोलिए ना, मैं
कोई कृपा नहीं कर
बात, वो
बोल रहा हूं
रहे हो।
टीवी पर बैठकर अपना अल्पज्ञान सबको बता रहे हैं।
जिन्होंने आपको वोट दिया, जिन्होंने आपको वोट दिया वोटर I card लेकर, वो नागरिक नहीं है,
सौरभ प्रियदर्शी, सौरभ प्रियदर्शी, क्या हो गया वोटर आईडी कार्ड को?
अरे उनका देश है
वो
एक सेकेंड, सवाल आपने
भैया,
नागरिक नहीं है।
पूछा, सुनिए प्लीज प्लीज मेरी बात सुनिए।
उनका देश है। विभाजन के समय यहाँ नहीं आ पाए थे, डर से कि उन्हें मार दिया जाता।
अच्छा हुआ आपने सवाल पूछा क्योंकि आप लोग इस इसी इसी तरीके से भ्रमित कर रहे हैं। सौरभ प्रियदर्शी, क्या क्या वोटर आईडी कार्ड को क्या हो रहा है CAA से? क्या हो रहा है वोटर आईडी कार्ड को?
नहीं नहीं नहीं, नया करके जो नागरिकता जो प्रूफ देना पड़ेगा, नागरिकता का जो कार्ड करना पड़ेगा, ये जो बोल रहा है गवर्नमेंट, ये हम एकदम ना ना अमित शाह जी ने बोला, अमित शाह ने बोला कि एन आर सी हम करके रहेंगे।
क्या प्रूफ देना पड़ेगा? किसको प्रूफ देना है? नहीं नहीं, किसको प्रूफ देना है? क्या बोला अमित शाह जी ने? अमित शाह जी ने क्या बोला है?
मोदी बोल रहा है एन आर सी के बारे में कोई बात ही नहीं हुआ है।
हाँ, तो आप खुद ही इतना कंफ्यूज है।
मोदी बोला एन आर सी के बारे में बात ही नहीं हुआ। अमित शाह बोला कि सारा भारत में एन आर सी होगा।
आप ये बोलिए सर, आप मेरी डिबेट में बैठकर ये भ्रमजाल बनाने की कोशिश मत कीजिएगा सर। अब अच्छा हुआ आप इस डिबेट में आए और आपने खुद ये बताया कि आपके हिसाब से सीए का मतलब है कि वोटर I card में प्रूफ देना पड़ेगा सर।
नहीं, आप एक बात बोलिए, अमित शाह सही बोल रहा है या नरेंद्र मोदी सही बोल रहा है? आप बोलिए, आप बोलिए आदित्य त्यागी जी, आप बोलिए नरेंद्र मोदी सही बोल रहे हैं या अमित शाह सही बोल रहा है?
CAA का CAA का वन पॉइंट थ्री बिलियन, ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, एक सौ पैंतीस करोड़ इंडियंस का CAA से कोई लेना देना नहीं है जनाब।
आप बोलिए कौन सच्चा है, आप बोलिए कौन सच्चा है।
जो लोग इस देश के नागरिक हैं उनका CAA से कोई लेना देना नहीं है।
अरे आप तो सुनिए, जब आप प्रश्न के ऊपर उत्तर आपके पास नहीं होता है आप म्यूट कर देते हैं, नहीं तो आप हमारे ऊपर चिल्लाते हैं।
आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपकी जानकारी दुरुस्त कर रही हूं और उम्मीद कर रही हूं कि वेस्ट बंगाल में लोग देख रहे होंगे, जो आपके इस भ्रम से, जो आपके इस भ्रमजाल में फंस रहे होंगे, वो भी उस भ्रमजाल को आज टूटते हुए देख रहे होंगे।
आपके आपके पास उत्तर नहीं है ना, इसलिए हम हमको बोलने नहीं देंगे।
CAA का किसी के वोटर आईडी कार्ड से जो हिंदुस्तान का नागरिक है कोई लेना देना नहीं है। हम एक सौ पैंतीस करोड़ भारतीयों को CAA को लेकर कोई प्रूफ जाकर नहीं देना है।
मैं आपको
सौरभ
ये बिल
एक बात बोल
प्रियदर्शी इस
है
रहा हूं,
डिबेट में
धर्म के खिलाफ है,
जो सिटीजन
बैठकर लोगों को भ्रमा रहे हैं,
ये बिल है धर्म विशेष के
अमेंडमेंट बिल है वो धर्म
इस डिबेट में
खिलाफ है,
के ऊपर
बैठकर लोगों को भ्रमा रहे हैं।
सर्वधर्म सद्भावना के
बंटवारा है,
आपको अपोज करना है, राइट
खिलाफ है, है लेना
धर्म के
ग्राउंड्स पर कीजिए,
देना
ऊपर, धर्म के
ग्राउंड्स पर कीजिए,
कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है,
धर्म के ऊपर नहीं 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 सुनिए, आर्टिकल चौदह, आर्टिकल चौदह उसमें उल्लंघन हो रहा है, आर्टिकल चौदह
झूठ बोलकर मत कीजिए, बरगला कर मत कीजिए, बरगला कर मत कीजिए। एम एच खान, अब आप
कोई नहीं बरगला रहा है।
उल्लंघन हो रहा है उसमें,
आर्टिकल
अरे तो आप डिसाइड
इस देश
चौदह चले गए सर,
करोगे, आप हो
आर्टिकल
से इस बिल का
कौन?
चौदह
लेना देना है,
अब आर्टिकल चौदह आपको याद आ गया।
उल्लंघन हो रहा है उसमें।
बिल इस पार्लियामेंट में पास हुआ है।
आप जज हो क्या?
अभी आप वोटर आईडी के लिए प्रूफ मांग रहे थे।
जज का भी रोल खुद ही करोगे, पार्लियामेंट के
आदित्य जी, ये सारे के
एम
आर्टिकल चौदह में
सारे
जज बन
एच खान,
सुप्रीम
जो कहा गया
जाओगे?
कोर्ट के जज बन गए आज।
था, बी आर
हाँ हाँ, सबको पूरा ज्ञान है।
अरे आप जज हो
अंबेडकर ने जो बोला
एम एच खान,
क्या ये बोलने वाले?
था उसमें वो
इंतजार करो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट।
एम एच खान, एम एच खान, आवाज आ रही है
आवाज ही चली गई जी, अब आ रही है जी, हाँ मिल रही आवाज, मिल रही जी जी।
सर? आपको आवाज मिल रही है मेरी? जी। ये विपक्ष एक साथ क्यों नहीं खड़ा हो पा रहा? क्या CAA को लेकर आप लोगों की क्लैरिटी में भी ऐसा ही फर्क है जो इस डिबेट में दिखाई दे रहा है?
नहीं, मैं तो आपके डिबेट में चुपचाप बैठा हूं। ये तो मछली बाजार बना दिया इन लोगों ने, किसी की बात को कोई समझ नहीं पा रहा है, अपनी बात कह नहीं पा रहा है। मैं तो चुपचाप बैठा हूं। त्यागी जी देखिए, ये डिबेट का तरीका नहीं है कि सब लोग एक साथ बोलने लगे, अब वो वही हो रहा है।
हाँ सर, वही तो विपक्ष में हो रहा है।
देखिए, मैं कह रहा हूं कि जब जब पार्लियामेंट में ये बिल पास हो रहा था, राज्यसभा में बिल पास हो रहा था, कि कितने कांग्रेसी उसको सपोर्ट कर गए। अब जब हो गया, तब जब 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 ये बिल पास हो गया तो इसका तरीका एक ही है, या तो सुप्रीम कोर्ट चले जाइए आप, सुप्रीम कोर्ट से फैसला लीजिए, और नहीं तो ये चीजें भटकाने की मत करिए।
हाँ सुप्रीम कोर्ट तो गया है, सुप्रीम कोर्ट में तो मामला है,
बात करिए तो नौकरी की बात करिए, बात करिए रोजगार की बात करिए, ये सब
कौन भटका रहा है? कौन भटका रहा है?
सुप्रीम कोर्ट में मामला है।
बातें को आप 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 इसको जो चाह रहे हैं, जो लोग चाह रहे हैं उसमें आप भुलवा उसको भटका रहे हैं आप।
कौन भटका रहा है? अरे हम आंदोलन करेंगे, गांधी के रास्ते पे चलेंगे। काला कानून है ये, हम प्रोटेस्ट करेंगे।
अरे गांधी का आंदोलन करते हैं आप, राज्यसभा में जब बिल पेश हो
ये काला कानून है, देश के खिलाफ
नहीं
रहा था तब क्यों
है,
नहीं, कोई
नहीं बाहर आपने
धर्म विशेष के
भड़का नहीं रहा,
पार्लियामेंट
खिलाफ
आप लोग तो
घेरा?
है।
भड़का रहे हैं ना।
तुम जाके आर एस एस ज्वाइन करो, तुम्हारे लिए वही ठीक है।
आपने पार्लियामेंट क्यों नहीं घेरा भाई? आपने
अरे सुन तो लो यार, लोग
एम एच खान,
राज्यसभा क्यों नहीं घेरा?
क्या बोल रहे हैं।
तुम जाकर
अरे
आप कहाँ गए?
के
आप कहाँ गए?
सुनने तो दो, आपको नहीं सुनना,
आर एस एस ज्वाइन कर लो,
आप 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 उस वक्त गायब
हमको सुनना है, सुनने तो दो।
बिना पढ़े आए हो बिल
थे।
अरे आपको
ये जब
को, तुम्हें मालूम क्या है?
अरे पार्लियामेंट के
नहीं सुनना, आप खुद पढ़े
जामिया मिलिया में
पास
लिखे आदमी
छात्रों ने
तीन सौ तीन आसन
जी,
जब आंदोलन शुरू
धर्म के
होगा,
किया,
आधार पे
सुनने दो खान साहब
जब
पार्लियामेंट
ये बिल तोड़ रहा है
जामिया
के पास
हमें।
मिलिया में छात्रों ने
उसके पास होगा तो
हम
आंदोलन शुरू
सुनने तो दो क्या बोल
गांधी के रास्ते पे
किया,
जो
रहे हैं वो।
चलेंगे, प्रोटेस्ट
तब आप आप बात
उसको जो मन में
करेंगे,
क्या है,
आएगा वो करेगा
कोर्ट में
आप
क्या?
लड़ेंगे, पार्लियामेंट में
दिल में से बैठे हुए,
विवेक
लड़ेंगे,
आप निकल नहीं
श्रीवास्तव,
लड़ाई चालू रहेगी।
पा रहे थे उसमें से।
विवेक श्रीवास्तव, एक तो हाथ नीचे सर,
आपके पास कोई हथियार नहीं, कोई चारा नहीं
ये
दूसरी बात सुन लीजिए,
है।
बोलते रहते हो,
सरकार बनाइए,
सुनिए आप लोग पहले मेरी बात।
सुनिए तो सही।
विवेक श्रीवास्तव,
पार्लियामेंट में
कंडम करिए
विवेक श्रीवास्तव, एम एच खान की आइडियोलॉजी का आप लिहाज नहीं कर सकते,
पार्लियामेंट में जो मन में आएगा वो करेगा क्या?
भाई।
मैं समझ सकती हूँ सर, कम से कम उम्र का लिहाज कर लीजिए सर, कम से कम उम्र का।
देखिए
ऐसे बात करते हैं सर, प्लीज, आपको बच्चे देख रहे हैं, हम किस तरह आप, आप किस तरह की मिसाल उनके सामने पेश कर रहे हैं सर, किस तरह की मिसाल आप पेश कर रहे हैं उनके सामने?
नहीं नहीं, हम क्या करें जब ये बिल, जब इन्होंने बिल पढ़ा ही नहीं है अहमद खान ने। नहीं नहीं, ये बिना बिल पढ़े आए हैं।
क्या असहिष्णुता है सर, दूसरे की विचारधारा को लेकर इतनी असहिष्णुता क्यों सर?
नहीं नहीं, ये बिना बिल पे पढ़े आए हैं, बिल इन्होंने पढ़ा नहीं है, इन्होंने CAA पढ़ा ही नहीं है एक्ट को।
नहीं नहीं, आप आप किस तरह से बात कर रहे हैं उनसे सर? ऐसे बात मत
नहीं नहीं, कोई
आपके अलावा
कीजिए ना सर,
असहिष्णुता नहीं है।
अरे हम लोग
आप,
नहीं
सुनने के लिए
आप आप और हम disagree कर
नहीं, he has not read
कुछ बोलने
सकते हैं,
the bill, he doesn't know,
दीजिए।
लेकिन इस तरह से बात मत कीजिए उनसे sir, Please
he doesn't know the basics.
He doesn't know का क्या मतलब है?
ये बिना
प्लीज।
सारा ज्ञान आप ही के पास है क्या?
CAA पढ़ के यहाँ पे चले आए हैं टीवी पर और ये आर एस एस
आप सर
सारा ज्ञान का पोथी आप
की, की बैटिंग कर
आप ऐसे बात मत
ही के पास है क्या?
रहे हैं, तो you
भाई, आप
कीजिए उनके साथ, आप
should understand.
अपनी बात रख सकते हो, आप हवा में बात कर सकते हो, मैं हवा में बात नहीं कर सकता।
बात मत कीजिए, उन्होंने आपके टाइम पे एक बार इंटरप्ट नहीं किया सर।
इस तरह कोई बोलता है कि सारा ज्ञान हमारे पास है?
बात पूरी कीजिए एम एच खान साहब, बात पूरी कीजिए सर, बात पूरी कीजिए।
कम से कम कम से कम बोलने दीजिए और अब डिबेट में बैठने का तरीका सीख लीजिए कि डिबेट कैसे किया जाता है। अपनी बात रखने के बाद दूसरी बात सुनिए। आप जब पार्लियामेंट में बिल पास हो रहा था तो पार्लियामेंट क्यों नहीं घेरा आपने? राज्यसभा में बिल पास हो रहा था, राज्यसभा क्यों नहीं घेरा आपने?
आप पढ़ के आइए डिबेट में, CAA को पढ़ के आइए पहले, आपने पढ़ा भी नहीं है बिल है क्या।
जब जामिया मिलिया में जब जामिया मिलिया में जब फिर बोले आप, फिर बोले आप, फिर बोले आप।
अरे भाई सबने इस पैनल में पढ़ा हुआ है CAA,
अरे सुनने की मादा रखो, तमीज सीख लो, तमीज तमीज सीख लो कैसे डिबेट किया जाता है।
हम तमीज के नाम पे आर एस एस की बैटिंग नहीं करते आपकी तरह,
अगर सुनने की क्षमता नहीं है
फिर आर एस एस
आपकी तरह आर एस एस
तो बेकार की
आ गया बीच में।
की बैटिंग करने नहीं
हल्ला मत करो।
एक
आपको कुछ
आया हूं मैं यहाँ पे।
सेकेंड रुकिए जरा, एक सेकेंड,
मिलता ही नहीं है, बस आर एस एस।
कहां थे आप?
उधर उधर राहुल
एक सेकेंड,
तब कहां थे आप?
गांधी सुबह उठते ही
एक सेकेंड,
तब कहां थे
अपशब्द बोलने शुरू हो
नहीं रतन निगम
आप?
जाते हैं।
जी प्लीज रुक जाइए।
तब तो सोच समझ रहे थे
विवेक
नहीं नहीं, मैं एम एच
कि इनका है क्या, क्या
श्रीवास्तव,
खान की तरह यहां आर एस एस की
क्या है।
विवेक श्रीवास्तव सुनिए सर,
बैटिंग करने नहीं आया हूं।
पार्लियामेंट में आने के बाद राज्यसभा में आया है, राज्यसभा में आने के बाद तब ये राष्ट्रपति के वहां गया है।
ये आर एस एस की बैटिंग करे, बॉलिंग कौन कर रहा है सर? बॉलिंग कौन कर रहा है? मैच फिक्सिंग कौन कर रहा है? मैच फिक्सिंग कौन कर रहा है?
नहीं नहीं, बॉलिंग जो मर्जी करे, जो बिल जो बिल मुसलमानों के खिलाफ है, जो बिल देश की भावना के खिलाफ है, जो बिल हमारे, जो बिल धर्म के नाम पे देश को
हाँ, आपको बैटिंग समझ आ रही है पर बॉलिंग कौन कर रहा है समझ नहीं आ रही आपको। हाँ, अंडरस्टैंडिंग पूरी है नहीं, कुछ भी आप आरोप लगा दे रहे हैं उन पर,
ये
बांटेगा उसकी
बात उनकी पूरी
बकवास कर रहे हैं,
मुखालिफत
नहीं होने दे रहे।
बकवास
मुझे कल
होनी चाहिए।
बकवास मैं नहीं करता।
का ही कल की शिक्षाविदों की चिट्ठी याद आ रही है, वो यही एग्जैक्टली यही पॉइंट था कि दूसरे की विचारधारा को लेकर वामपंथी असहिष्णुता क्रिएट कर रहे हैं छात्रों में।
जी
सर डिबेट में मत कीजिए, आप इतनी डिबेट्स करते हैं, इतना एक्सपीरियंस है सर आपके पास, आप यहां पर एम एच खान को नहीं बोलने दे रहे सर, प्लीज।
नहीं नहीं, मैंने इनको कुछ नहीं कहा, लेकिन ये बिल पे बात करें ना, Opposition unity पे बात करें।
नहीं नहीं सर, ये तरीका नहीं है, ये तरीका नहीं है, तरीका नहीं है हर किसी की भी बात को इस तरह काटने का, प्लीज। और कुछ नहीं तो उनकी उम्र का लिहाज कीजिए सर।
नहीं नहीं, हमने हमने अगर ये आप ये लॉज ये लॉजिकल पॉइंट रखें,
हाँ तो तो सर आप इस तरह से अटैक नहीं करेंगे ना सर, आप डिसएग्री कर सकते हैं और आपके पॉइंट में आपको लॉजिक दिख रहा है सर, दूसरों को नहीं दिख रहा।
भाई हम उम्र का लिहाज कर रहे हैं, पॉइंट बोलिए ना। ये ये तो ये तो पार्टी और व्यक्ति विशेष पे जा रहे हैं, ये पार्टी और व्यक्ति विशेष पे जा रहे हैं।
ऐसे ही उनको अपने पॉइंट में लॉजिक दिख रहा है, आपको नहीं दिख रहा तो आपका प्रॉब्लम है सर, उनका प्रॉब्लम नहीं है ना।
नहीं नहीं, ये पार्टियों के खिलाफ क्यों बोल रहे हैं, व्यक्ति विशेष के खिलाफ।
उनका प्रॉब्लम नहीं है सर, हर किसी को अपने पॉइंट में लॉजिक ही दिखता है सर, सबको सर्वज्ञानी, सब अपने आप को समझते हैं सर।
क्यों बोल रहे हैं? हाँ नहीं, मैं कह रहा हूं, सुनिए, मैं एम एच खान का आदर करता हूं, आप खुल के बोलिए ना एम एच खान साहब कि आप आर एस एस के फेवर में बोलना चाहते हैं, हम स्वागत करेंगे।
प्लीज ये बात सही नहीं है। विवेक श्रीवास्तव जी, विवेक श्रीवास्तव जी, आपका लॉजिक मेरी नजर में गलत हो सकता है, तमाम पैनलिस्ट की नजर में गलत हो सकता है, इसके लिए आप उनको इस तरह से उनसे बात नहीं करेंगे सर।
जी
आप सवाल पूछिए ना, कब मना किया, डिबेट के लिए बुलाया, पर इस तरह से मत कीजिए।
जी मैं नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं ये साफ साफ बोल दे, ये R S S के समर्थन में बोलने आए हैं, मैं स्वागत करूंगा इनका, सुनूंगा बात।
M H Khan ji, M H Khan ji, sir आप उनके मुंह में वर्ड्स मत ठूसिए ना, उनको जो बोलना है बोल लेंगे सर, उनके मुंह में आप क्यों वर्ड्स डाल रहे हैं? उनको जो बोलना है बोलने दीजिए। असहिष्णुता क्यों है सर? उनकी अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है इस डिबेट में सर।
नहीं ठीक है, बोलिए बोलिए, मैंने कोई असहिष्णुता नहीं है भाई, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स हो ना, ये किस विचारधारा का समर्थन कर रहे हैं पता तो चले, ये तो बोले।
आप लोगों को चालीस मिनट सुना है उन्होंने, आप में से किसी को इंटरप्ट नहीं किया, उन्होंने किसी को इंटरप्ट नहीं किया। इसी बात का लिहाज कर लीजिए, शिष्टाचार का लिहाज कर लीजिए sir please.
हाँ नहीं नहीं, हम तो निगम साहब का भी लिहाज कर रहे हैं, निगम साहब आर एस एस के लिए बोल रहे हैं, हमने स्वागत किया, ये भी R S S Khan R S S के लिए बोले, बोले हम आर एस एस के
M H Khan ji, M H Khan ji, M H Khan ji, Vivek Srivastava ji please, I would
अरे भैया
लिए।
appreciate अगर आप चुप हो जाएंगे थोड़ी देर के लिए, एम एच खान की बात सुनेंगे।
सुन लो, आप आप आर एस एस आर एस एस
ठीक ओके
सुन लीजिए सर, इतनी असहिष्णुता अच्छी बात नहीं है।
नहीं, आप इनका ऑडियो डाउन कराइए, इनका ऑडियो डाउन कराइए।
ठीक
ये जो मछली बाजार बना रखा है इनका ऑडियो डाउन कराइए। इनको कुछ तमीज है नहीं बात करने की, और बोलते रहते हैं, इसीलिए साफ हो गए पूरे देश में ये।
जी जी,
देखिए हकीकत से आप मुंह नहीं मोड़ सकते हैं।
आपसे मैं तमीज नहीं सीखूंगा, आप मुझे तमीज मत सिखाइए, आप बोलिए।
देखिए जब जब पार्लियामेंट में पास हो रहा था तब ये चुपचाप बैठे थे, जब राज्यसभा में वो पास हो रहा था तब चुपचाप बैठे थे, जब राष्ट्रपति ने दस्तखत किया तब चुपचाप बैठे थे, जब जामिया मिलिया में प्रोटेक्शन ये ये धरना प्रदर्शन किया लड़, लड़कों ने, तब ये जागे हैं।
कोई नहीं चुपचाप बैठा है, कोई नहीं चुपचाप बैठा है,
फिर बोल रहे हो यार, फिर बोल रहे हो, तमीज नहीं तुमको क्या?
चुप बैठा है। सड़कों पे हम उतरे हैं, कोर्ट में हम गए हैं, पार्लियामेंट में हम लड़े हैं और आगे भी लड़ेंगे।
कुछ कहना पड़ेगा मुझे तुम्हारे बारे में, कुछ कहना पड़ेगा क्या मुझे?
चुप कौन बैठा है?
कोर्ट में गए हो, कब गए हो तुम कोर्ट में? पहले क्यों नहीं लड़े तुम? पहले क्यों नहीं लड़े भाई तुम? अब जाओ ना पार्लियामेंट में जाओ, पार्लियामेंट में जाके अपना फैसला कराओ।
सुप्रीम कोर्ट में केरल की सरकार ने डाला है रेट, आपको मालूम ही नहीं है, आप बिना पढ़ाई के आए हैं डिबेट में।
अरे भाई ये बकवास करने से नहीं होता है। केरल की सरकार बड़े भाई, केरल की सरकार तो चुप चुपचाप बैठो ना, फैसला आने दो केरल के supreme court का फैसला आने दो।
अरे आने वाले सत्र में नो कॉन्फिडेंस मोशन ले आइए विवेक श्रीवास्तव जी। विवेक श्रीवास्तव जी no confidence मोशन ले आइए ना, आपको अगर बहुत ज्यादा सपोर्ट है वहां पर,
क्यों देश का माहौल खराब कर रहे हो?
भाई हम तो गांधी
संसद में बहुत
देश का माहौल क्यों
के रास्ते पर
ज्यादा आपके पास
खराब कर
चलते हुए
सपोर्ट
रहे हो?
सड़क पे आंदोलन करेंगे, कोर्ट में
है तो आप एक नो
देश का माहौल क्यों खराब
भी लड़ेंगे,
कॉन्फिडेंस मोशन ले आइए अगले सत्र में,
कर रहे हो?
पार्लियामेंट में भी लड़ेंगे।
पता लग जाएगा
ठीक है, विवेक श्रीवास्तव,
कोर्ट का कोर्ट का
काला
दूध का दूध और पानी का
फैसला
कानून है।
पानी
आने दो,
विवेक श्रीवास्तव, विवेक श्रीवास्तव,
हो जाएगा वहां पर आपका।
हाँ।
कोर्ट का फैसला नहीं आने दो तो हल्ला मचाओगे, शोर मचाओगे।
वेस्ट बंगाल में किस तरह से आप लड़ रहे हैं, जनता आपको बता रही है सर, जनता आपको बता रही है सर, वेस्ट बंगाल में जनता वेस्ट बंगाल में बता रही है।
अरे भाई अब नौकरी की बात कर लो, रोजगार की बात कर लो, किसानों की आय की बात कर लो, जब ये दुनिया भर का चीजें भी प्रॉब्लम पड़ी हुई है, इसी पे आप हल्ला कर रहे हो।
ठीक है, मेरे पास फिलहाल इस डिबेट में वक्त इतना ही है, इस डिबेट में वक्त इतना ही है। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुक रहे हैं। Zee News पर खबरें जारी हैं, आप रहिए हमारे साथ।